हेलो गाइज, हिंदी में राम राम और दुआ सलाम भी कर लेते हैं आप लोगों को। आ गए हैं हम, अंग्रेजी में तो हेलो गाइज चलता है, कोई दिक्कत नहीं है। मैं राम राम कर रहे हैं आप लोगों को। आ गए हैं हम फिर बिहार के भूगोल श्रृंखला को लेकर। और जितनी के जाए के नहीं खे, कितनो ठंडा होई हम छोड़म ना तोहनी के, क्या कि टाइम कम बा। आज हो गई चौदह तारीख, आज मकर संक्रांति की सबको आप लोग जितने मित्र बंधु हैं, मेरे छोटे भाई हैं, जितने मेरे चेला जी लोग हैं, सबको हार्दिक बधाइयाँ। अब बढ़िया खिचड़ी खाइए, अभी आठे बज रहा होगा कि नौ बज रहा है लगता है हमको टाइम हुआ। बढ़िया खिचड़ी बनाइए खाइए, एकदम दबा के सोइए। आज के लिए माफ़ी है। मैं वीडियो देखते रहिएगा खिचड़िया बनाते बनाते, इसको नहीं छोड़ना है। चलिए कोई बात नहीं। और बिहार में तो एक परंपरा है मकर संक्रांति में दही चूड़ा खाने का, तिलकुट तिल की लाई खाने का, और रात में खिचड़ी बनता है। वो परंपराओं को निभाते रहिए, उसमें कोई कमी नहीं करनी है। भूगोल श्रृंखला जो क्लास चल रही थी बीपीएससी के लिए, उसी क्लास को हम नेक्स्ट कंटिन्यू करते हुए हम लोग आए हैं सिंचाई परियोजना नहरे पे, क्योंकि इसके पहले हम नदी पर आ चुके हैं। वन, वन अभ्यारण्य, मिट्टी, भू आकृतिक संरचनाएं, भौगोलिक संरचनाएं, जितना टॉपिक है इंपॉर्टेंट पढ़ा चुके हैं। एक इंपॉर्टेंट टॉपिक बच रहा था सिंचाई परियोजना नहरें, इसे भी आजकल एक प्रश्न बन रहे हैं, तो हम कहें, हमने सोचा क्यों ना इसको भी करा ही दिया जाए। इसके बाद कराएंगे हम अब उद्योग, और उसका नेक्स्ट क्लास होगा आपका एक उद्योग कला में खनिज संपदा। बिहार में तो ऐसा कोई है नहीं खनिज संपदा इंपॉर्टेंट, जो भी है जितना ही है प्रश्न पूछे जाते हैं, तो टॉपिक इंपॉर्टेंट टॉपिक छोड़ेंगे नहीं आप लोगों को। और कृषि क्लास को हम साथ में पढ़ाएंगे, कहा इकोनॉमिक्स के साथ में, क्योंकि डाटा सर्वे के साथ पढ़ाना होता है वहां पे, ठीक है। मगर सिंचाई परियोजना पढ़ लेते हैं। हाँ, एक टॉपिक और, ऊर्जा संसाधन, क्योंकि ऊर्जा से एक प्रश्न बनते हैं, पूछा जाता है कि ऊर्जा से कि कौन सी परियोजना कहाँ पे है, ऊर्जा जलविद्युत परियोजना चाहे थर्मल पावर, तो उसके लिए हम इकोनॉमिक्स में साथ में अटैच करके पढ़ाएंगे उसको। घबराना नहीं है, टॉपिक एक एक कवर कराएंगे आपको, ताकि कोई प्रश्न छूटे नहीं आपका। उधर इतिहास की श्रृंखला में हम क्लास कर दे रहे हैं, कहाँ पहुंचे हम लोग? जैन पढ़ चुके हैं, बौद्ध पढ़ चुके हैं, मगध, महाजन पढ़ चुके हैं, अब मौर्य साम्राज्य पढ़ेंगे, और मौर्य साम्राज्य उसका धीरे धीरे आधुनिक भारत की तरफ बढ़ेंगे हम लोग। इसी तरह राज्य व्यवस्था क्लास भी होगी।
इकोनॉमिक सर्वे क्लास भी होगा, होगा सब, छोड़ेंगे कुछ नहीं, क्योंकि हमने तय किया है जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं। और यही काम आप लोगों को मेरे साथ करना है, मेरे साथ लगे रहना है। जितना मेहनत मैं कर रहा हूं आपके लिए उतना मेहनत आप भी कीजिए। समझ में आए कि ना? तो नहीं के मेहनत करे के बा हमरा साथे, जितना घंटा हम पढ़ी उतना घंटा तू पढ़। सोचा कि हम पाँच छः घंटा डेली पढ़ लिए तो नहीं के चलते पढ़े के पड़ेला भाई। समझा कि एक पास स्टूडेंट बानी हमू अब तोला, तो हमार बात माना, यही में बेला पार कर चले के बा। और छठवीं में ही आगे के कोई संभावना मत रखा, और सौ पार भी करे के बा हमनी के। चलिए बातें तो होती रहेंगी। मैं Prabhat Ranjan UniExamsPCS के प्लेटफॉर्म पे आप लोगों का स्वागत करते हैं। और जो क्लास है आज बिहार में सिंचाई परियोजनाएं एवं नहर, उसी पर चर्चा करेंगे हम आज, क्योंकि टॉपिक इंपॉर्टेंट है। <coughs> इसे एक प्रश्न बनते ही बनते हैं, क्योंकि बिहार सरकार द्वारा भी और भारत सरकार द्वारा भी सिंचाई परियोजना नहरों पर ज्यादा ध्यान दिया जा रहा है, क्योंकि कृषि का विकास करना है। भाई बिहार में कृषि आधारित उद्योग अधिक है और कृषि, कृषि अधिक होते हैं, क्योंकि खनिज संसाधन नहीं हमारे पास है, हमारे पास नहीं, बिहार सरकार के पास है, बिहार की धरती पे नहीं है, तो कृषि पे हम लोग ज़्यादा जोर देते हैं। तो उसके लिए सिंचाई परियोजना नहर जरूरी है, इसके बिना संभव नहीं है। और इसके लिए भारत सरकार भी काम कर रही है लगातार, तो इसमें बिहार सरकार पीछे नहीं है। आइए देखिए सिंचाई परियोजना एवं नहरें। अब हम लोग देखते हैं ये डाटा जो है सिंचाई क्षमता बताएंगे पहले कि सिंचाई क्षमता कितनी है हमारे यहाँ। ये डाटा सर्वे से निकाला गया डाटा है, इकोनॉमिक सर्वे से। अब यहां से जो भी चलेगा डाटा इकोनॉमिक सर्वे से निकाला डाटा चलेगा आपके साथ कंटिन्यू। क्यों अब सोचिए कि एक प्रकार से इकोनॉमिक सर्वे, बजट बिहार और Geography साथ में इंक्लूड चलना है अब यहां से, ठीक है। क्या कॉमन टॉपिक है, होता है कि इकोनॉमिक्स में भी सिंचाई क्षमता पढ़ना होता है, वहां भी उद्योग धंधे हैं इकोनॉमिक्स के टॉपिक में, Geography में होता है, तो कॉमन टॉपिक होता है सब। तो इसलिए दोनों टॉपिक को हम लोग कंबाइन किए हैं। अब श्रृंखला भूगोल ही रहेगा और व्यवस्था श्रृंखला में सिर्फ हम इकोनॉमिक सर्वे बजट बताएंगे, मगर यहां हमने क्या किया है कि सर्वे की चीजों को भी यहां उठा के रख लिया है ताकि चीजें आपको नॉलेज में हो। चलिए सिंचाई क्षमता दो हज़ार बीस इक्कीस के अनुसार आप देखते हैं कि बिहार में क्षमता कितना है सिंचाई का, कितनी भूमि सिंचित है, कितनी भूमि सिंचाई होती है, कितनी नहीं होती है, किस प्रकार से हो, होती है, बड़े नहरों से कितने बारे में, छोटे नहरों से कितने में, बड़ी परियोजना है तो उससे कितना, सब डाटा मैं लेके आऊंगा। देखिए कुल सिंचाई क्षमता, देखिए ललऊ कर दिया है फिर बचवाई, देख रहे हैं कितना पसंद है। उकरे दोस्त नहीं है ना बउआ, ये पूरा जो है ना कमेटी है जो सदिया हो जाता है जिन लोगों का, और उनके मेहरारू लोग बड़ा लाल पसंद करता है। और देखिएगा आजकल सीरीजवा जो आता है ना, वो मेहरारू सब देखती है और औरतिया सब, आम्रपाली दुबे भी आजकल देखें लाल बहुत पहन रही है आजकल, अभी यामिनी सिंह भी, तो कोई बात नहीं। अरे सलमान खान भी गाना गाया था, याद है ना आप लोग को? है ल, कौन ललऊ ललऊ गाना था वो, दुपट्टा लाल लाल करके गाना गाया था वो। कोई बात नहीं, दोष उनका नहीं है, हमारे समाज का ही दोष है। <coughs> दोष नहीं कहिए, लाल तो सबको पसंद आता है भाई। क्या मोदी जी भी कभी कभी एकदम लाल पगड़ी बांध लेते हैं। देखिए कल हम राहुल गांधी को देख रहे थे, वो पहुंचा अमृतसर, लाल बांध बांध लिया था वो भी, पगड़ी लाल। कोई बात नहीं, नया है सब, छोरा सब है, दिक्कत नहीं है, कोई बात नहीं। <coughs> कुल सिंचाई क्षमता, आई काम की बात है। चरम सिंचाई क्षमता कितनी होती है, पूछा जाता है कि चरम सिंचाई क्षमता कितनी है, यानी कितना है जिसपे सिंचाई की जा सकती है, कितने भूमि पे, तो है डाटा 117.54 लाख हेक्टेयर। यहां कृषि की माप जो होती है हेक्टेयर में होती है, ठीक है। अब लाख करोड़ लगता रहेगा साथ में, हजार करोड़ लाख लगता रहेगा। तो चरम सिंचाई क्षमता जो है वो 117.54 पूछा जाता है, इसलिए डाटा मैं बता रहा हूं और बार बार बता रहा हूं, याद रखिए आप लोग भी। चरम सिंचाई क्षमता जो है 117.54 लाख हेक्टेयर, इतनी की आवश्यकता है सिंचाई करने के लिए। मगर वर्तमान में जो सृजित सिंचाई क्षमता है हमारे यहाँ, जितना हम लोग सृजन कर चुके हैं सिंचाई परियोजनाओं से, नहर से, वो मात्र है 80.81 लाख हेक्टेयर। ठीक है, कितना है? 80.91 लाख हेक्टेयर क्षमता है। ये डाटा दोनों दे रटिए आप लोग। 117 की आवश्यकता है, मर है 80, ऐसे याद रखिए आप। तो अब देखिए कि क्षम, जो सिंचाई क्षमता होता है वो तीन प्रकार के होते हैं। एक तो बृहद, एक मध्यम परियोजना के माध्यम से, एक लघु। तीनों का डाटा हम लोग देखेंगे, बृहद, मध्यम, लघु। सिंचाई क्षमता की बात मैं कर रहा हूं, वो मध्यम सिंचाई क्षमता, क्षमता की मैं बात कर रहा हूं। तो बृहदम, मध्यम और लघु। देखिए तो बृहद, बृहद और मध्यम मानी बड़ा बड़का एक बता, बड़का बड़का आ उससे छोटका तो मध्यम ना, कि तीन भाई होकर तो बड़का भैया, महिला भैया, छोटका भैया, हाँ तो वह बा बड़का महिला की बात करते नहीं हम। बृहद एवं मध्यम सिंचाई क्षमता क्या है, इसमें कितनी है और कितनी चाहिए। तो चरम सिंचाई क्षमता इसकी है 53.53 लाख हेक्टेयर। ये पूछता कम है, ये डाटा, डाटा ऊपर अधिक पूछता है, मगर नॉलेज के लिए डाल लेते हैं, यदि पूछ दे तो क्या कीजिएगा।
चरम सिंचाई क्षमता तिरपन पॉइंट फाइव थ्री लाख हेक्टेयर। सृजित सिंचाई क्षमता कितनी है इसमें बृहद मध्यम सिंचाई क्षमता से सैंतीस पॉइंट वन फाइव लाख हेक्टेयर। तो बृहद मध्यम सिंचाई क्षमता हमारे यहाँ डेवलप है, जिसके माध्यम से सिंचाई हम लोग करते हैं, उसमें कौन कौन सी परियोजनाएं हैं जो सहयोग है करती है हमारे यहाँ। तो दुर्गावती जलाशय, ये रोहतास कैमूर वाला बेल्ट में, रोहतास कैमूर बेल्ट में मिलेगा दुर्गावती परियोजना। पश्चिमी कोसी सुपौल बेल्ट सब आएगा, आएगा एक ही करके। बटेश्वर गंगा पंप नहर परियोजना और चोकन सिंचाई योजना, चोकन सिंचाई योजना, ये और भी है, गंडक है, त्रिवेणी नहर है, सोन है, सब बताएंगे इसमें एक ही करके। ये बृहदम और मध्यम सिंचाई क्षमता वाले लोग हैं। तो लघु वाला छोटका भैया की स्थिति क्या है, तो लघु सिंचाई में चरम सिंचाई क्षमता जो है चौसठ पॉइंट जीरो वन लाख हेक्टेयर है, मगर सृजित कितना है वर्तमान में चौवालीस पॉइंट सेवन लाख हेक्टेयर, यानी पूरे क्षमता का इसका चाहिए चौसठ है सैतालीस, तो परसेंट के आधार पर निकालेंगे। मैथ तो नहीं कमजोर है हमारा, आप लोग थोड़ा मैथ में तेज होंगे निकाल लीजिएगा। मुझे लगता है जहां तक लगभग सत्तर परसेंट कह सकते हैं, sixty nine point nine percent ये है इसकी क्षमता का। चरम चाहिए चौसठ है सैतालीस। इसमें बस डाटा ये जो इंपॉर्टेंट आता है कि चरम सिंचाई क्षमता जो है सत्रह पॉइंट फाइव फोर लाख हेक्टेयर है सर्वे के हिसाब से, और सृजन मात्र हुआ है अस्सी लाख हेक्टेयर का। ये डाटा दिमाग में छप जाना चाहिए आपके। प्रश्न पूछा गया है इसके पहले, पहले ईयर की बात उन्नीस बीस में पूछा था एक बार। ये मैप है, बताएंगे कि मैप पे आएंगे तो कौन परियोजना कहां पे है, ठीक है, मैप के थ्रू भी। अब कोसी परियोजना है, पहला सिंचाई परियोजना में हम लोग चलते हैं, कोसी परियोजना पे चलते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट परियोजना भाई। कहां कहां भाई, कोसी नदी के बारे में तो जानते ही हैं क्या, नेपाल से आती है, इंडिया में एंट्री करती है, तो भारत नेपाल सरकार की संयुक्त परियोजना है। क्योंकि आपको पता है, यहां देखिए मैप में ये नेपाल बॉर्डर है, ये पहले नेपाल एकमात्र हिंदू राष्ट्र हुआ करता था, मगर लोकतांत्रिक सरकार होने से ये भी खत्म हो गया इनके। इसका बॉर्डर चीन से लगता है, और यहाँ पे लोकतांत्रिक प्रक्रियाएं में बार बार विघटन होती है, सरकारें बदलती हैं, तो लोकतंत्र की एक हिस्सा है भाई।
तो इसी नेपाल की बात मैं कर रहा हूं, यहां सुपौल से वो कोसी नदी एंट्री करती है, इसी मैं कोसी परियोजना की बात मैं करूंगा। भारत और नेपाल सरकार की संयुक्त परियोजना होगी। जब नेपाल आएगी, नेपाल से आएगी तो भारत और नेपाल की होगी। कब निर्माण हुआ इस परियोजना का, कब? तो हम लोग समझौता जो किए नेपाल से, देखिए अब ललाऊ ले लेते हैं, कोई बात नहीं, काहे कि बुलुआ कल करियकरा हो गया है तो करियकरा को ललका से मारेंगे आज हम लोग, नहीं तो काला अक्षर भैंस बराबर हो जाएगा हम लोग का। निर्माण जो हुआ, समझौता हुआ कोसी परियोजना पे बांध बनाने के लिए, कोसी परियोजना पे वो चौवन में नेपाल के साथ समझौता किए हम लोग कि अब हम लोग बांध बना लेते हैं और परियोजना बनाते हैं, उसके माध्यम से जल विद्युत परियोजना बनाएंगे और नहर निकाल के सिंचाई करेंगे। इकसठ में इसको संशोधन किया गया, ठीक है। पचपन चौवन में समझौता हुआ, पचपन में निर्माण कार्य शुरू हुआ इसका। इकसठ में समझौता संशोधन थोड़ा किया गया और तिरसठ में बन के तैयार हो गया। पूछेगा इसमें कुछ नहीं, पूछेगा ये चौवन कि पहली बार समझौता कब कब हुआ भारत नेपाल के बीच में, कोसी परियोजना के लिए चौवन में समझौता हुआ था। ये नॉलेज के लिए आपके है। ये कोसी परियोजना जो है ये कहाँ है, कहाँ कौन बांध कहाँ बना है, देखिए हनुमान नगर पड़ता है नेपाल में, जो बिहार की सीमा पर स्थित है। यहां पे बांध बना और इस बांध की लंबाई 1140 मीटर है और यहीं से बांध जब बनेगा, इसी बांध से पानी छूटे छोड़ा जाएगा तो ये आएगा इंडिया में। तो ये सब नहीं पूछेगा, पर पूछ कहीं हो, हो सके पूछ दे कि कौन सा बांध है नेपाल में, तो हनुमान नगर जो जगह है वहां पर हनुमान बांध बोलते हैं, हनुमान नगर बांध बोलते हैं, उस पर ये वहां पर परियोजना है। देखिए अब मैप पे देख ही लीजिए, ये देखिए कोसी वाला बेल्ट यहीं पे है, दिख रहा है ना, फ्रेश दिख रहा है बउआ थोड़ा। तो सुपौल, ये सुपौल वाला बेल्ट है, ये सब नेपाल से लगा हुआ बेल्ट है। कोसी से दो नहर निकाला गया भाई, परियोजना बना दिया गया तो पानी कहाँ जाएगा, बांध बना देंगे तो पानी जाना चाहिए ना इंडिया में, तो उसके लिए नहर बनता है। तो इससे दो नहर निकाला गया भाई, तो एक पूर्वी कोसी नहर, एक पूर्वी कोसी नहर और एक पश्चिमी कोसी नहर। भाई आप लोग गांव से होंगे तो नहर जरूर देखे होंगे। नहर भी दो तीन प्रकार का होता है, एक बम नहर बोलते हैं, बड़ा सा नहर होगा, एक छुटकू सा नहर होगा, एक एकदम दूसरा छुटकू सा नहर होगा। उसी से पानी, पानी पटाने का काम, मतलब कि गांव में कहा जाता है कि भाई पानी नहरों के माध्यम से सिंचाई के लिए लिया जाता है, पंप सेट के माध्यम से। और कृषि के विकास के लिए बस सरकारें क्या करती है, जैसे कुसुम योजना चल, चला रही सरकार, कौन सी, प्रधानमंत्री कुसुम योजना चला रही है सरकारें।
तो उसके माध्यम से सोलर, सोलर के माध्यम से पंप सेट मिलता है सब्सिडी के आधार पे, ताकि वहां ले जाइए और पानी पर यूज करने का काम कीजिए। कुछ होता है कि भाई वहीं, वहीं पे क्या उसका गहराई करके बोर करके पानी की व्यवस्था की जाती है सिंचाई के लिए। मतलब अब है जहां जहां न-, नदी है, नहर है, और नहर के माध्यम से सिंचाई की जाती है। तो कोसी परियोजना बन गया तो दो नहर बनाए गए ताकि वहां पे वहां के अगल बगल जो डिस्ट्रिक्ट हैं, अगल बगल गांव है, उनको सिंचाई में कोई दिक्कत ना हो। पूर्वी कोसी नहर प्रणाली और पश्चिमी कोसी नहर प्रणाली। पूर्वी कोसी नहर प्रणाली में ये मुख्य नहर की लंबाई 44 किलोमीटर है। इसकी मुख्य जो नहर है इसकी लंबाई 44 किलोमीटर है और जितना किलोमीटर दिखाई दे रहा है ना उतनी शाखा है, यानी 4 शाखा है इसकी। देख कैसे याद, याद कैसे कर रहेगा, 44 किलोमीटर है और 4 शाखाएं हैं। ये नहीं पूछेगा कितनी शाखाएं हैं, मैं याद करने तरीका है बता दीजिए। अब कौन कौन सा है इसमें, इससे भी छोटे छोटे नहर निकले हैं। ये बम नहर हो गया, पूर्वी कोसी बम नहर, बड़का नहर, नहर हर हर के पानी जा रहा होगा, हर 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 हर, देखे होंगे पानी खोलते खोला जाता है। तो पहला नहर इसका हो गया मुरलीगंज नहर, जिसकी लंबाई 64 किलोमीटर। इसकी पूर्वी कोसी नहर पूरी नहर प्रणाली की 44 किलोमीटर लंबाई है और मुरलीगंज नहर 64 किलोमीटर। जानकी नगर नहर इसकी लंबाई 82 किलोमीटर। और पूर्णिया जो है, पूर्णिया बनखम बनमक्खी जो है वह नहर है 64 किलोमीटर। ये चार नहर नाम याद रखिएगा, लंबाई याद नहीं आ रही कोई दिक्कत नहीं है। मुरलीगंज नहर पहला हुआ, दूसरा जानकी नगर, तीसरा पूर्णिया बनमक्खी नहर, चौथा अररिया नहर, 52 किलोमीटर है। ये पूर्वी कोसी नहर में चार जो शाखाएं बनाई गई है, बम नहर से छोटका नहर निकाला गया है, उसकी मैं बात कर रहा हूं। और नेपाल बिहार के कौन कौन डिस्ट्रिक्ट, मधेपुरा, पूर्वी कोसी नहर से मधेपुरा, सहरसा, पूर्णिया और कटिहार। आइए मैप एक बार देख लेते हैं, नजर डाल लीजिए कौन कौन। मधेपुरा, ये मधेपुरा, मधेपुरा, ये पूर्वी कोसी नहर की बात मैं कर रहा हूं, पूर्वी कोसी नहर, ठीक है। सहरसा, पूर्णिया, अररिया और कटिहार, ये जो है पूरा बेल्ट है, ये पूर्वी कोसी नहर से, ये सहरसा है, फ्रेश ना दिखाई दे लिख देता हूं सहरसा, ये अररिया, ये भी नेपाल बॉर्डर से लगता है, किशनगंज के बगल में। देखिए भाग जा रहा है इधर, कैसे भाग जा रहा है भाई, ये कहाँ गया भाई तू देख लो, अच्छा उल्टा चले लगा लगी। हाँ, पूर्णिया जूट के बेल्ट के लिए फेमस, सबसे अधिक जूट उत्पादन होता है पूर्णिया में।
पूर्णिया सबसे अधिक होता है जूट उत्पादन। मधेपुरा, अरे भाई मधेपुरा सुन लीजिए कहानी। मधेपुरा के एक फेमस पर्सनालिटी, कर्मभूमि क्षेत्र था उनका, शरद यादव जी का देहांत हो गया है और उनको मर्मज्ञ कहा जाता है, लोकतंत्र का, राजनीति का मर्मज्ञ कहा जाता है। और उनका देहांत शायद दो दिन पहले ही रात में हुआ था। उनका कर्मभूमि रहा, चार बार लोकसभा क्षेत्र जीते हैं मधेपुरा से। वो थे वो कहाँ के, एमपी के। उनकी कर्म क्षेत्र कहाँ थी, बिहार। चार बार यहां से जीते थे, दो बार जबलपुर से एमपी, एक बार यूपी बदायूं से लोग चुनाव जीते हैं लोकसभा के। यानी बिहार का एक ऐसा पर्सनालिटी जो तीन जगह से चुनाव जीता, याद रखिए शरद यादव के बारे में, ठीक है। ये सहरसा हुआ, ठीक है। सुपौल जो है, सुपौल कहा जाता है यहाँ पे, ये सुपौल जो जगह है फ्लोटिंग सोलर पावर प्लांट बन रहा है, सोलर पावर प्लांट। और यहाँ पे कृषि, प्रथम कृषि वानिकी केंद्र बन रहा है, बिहार सरकार का कृषि वानिकी केंद्र बन रहा है। और स्वच्छता में भी आगे रहा ये, स्वच्छता अवार्ड भी लिया था ये। अररिया तो जानते ही हैं कि चिड़ियाघर बनता है, बना है, बनने वाला है। पूर्णिया किसके लिए फेमस है, जूट पालन के लिए फेमस है। मधेपुरा तो बता ही दिए, बहुत फेमस पर्सनालिटी मधेपुरा के हमारे। और यहाँ पे कौन बीपी मंडल कौन भी विश्वविद्यालय है यहाँ पे। तो इस बेल्ट में हम लोग का पूर्वी कोसी नहर फैला हुआ है और इस जिले को लाभान्वित करता है इसे, ठीक है। उसकी चार शाखा है, मुरलीगंज, जानकीनगर, पूर्णिया का, पूर्णिया का बनमखवा, और एक था और कौन, देखिए तो कौन है, अररिया नहर, अररिया डिस्ट्रिक्ट वाला नहर। इसी में कटैया जो जगह पड़ता है, कटैया आगे बताएंगे कटैया के बारे में। कटैया जो जगह है वहां पे 20 मेगावाट का जल विद्युत परियोजना बना दिया गया है। जब पानी का फ्लो होता है और जहां नदियां तेज बहाव में होती है वहां बनता है जल विद्युत परियोजना। तो उसी में कटैया एक जगह पे, पूर्वी कोसी नहर की कटैया एक जगह पे 20 मेगावाट का जल विद्युत परियोजना बना दिया गया। ये पढ़ाएंगे, जब पढ़ाएंगे जल विद्युत परियोजना तो हम बताएंगे हम। अब है पश्चिमी कोसी नहर प्रणाली। पश्चिमी कोसी नहर पढ़, जब पूर्वी पढ़ लिए तो पश्चिमी की बात आई अपन लोग की। इसकी लंबाई 115 किलोमीटर, कितनी, 115 किलोमीटर, देख रहे हैं ना आप लोग को। इससे कौन कौन जिला लाभान्वित होता है इससे, पश्चिमी कोसी नहर से, तो मधुबनी भाई, दरभंगा और मुजफ्फरपुर।
और कोसी नगर को बिहार में बिहार का शोक कहा जाता है, शोक नदी के भी फेमस है। देखिए अब आइए मैप पे एक बार, मैप के थोड़ा ज्यादा याद हो जाएगा आप लोग को। तो कौन कौन, दरभंगा, मधुबनी और मुजफ्फरपुर, ये तीन डिस्ट्रिक्ट। अगर यही मधुबनी से कोसी नगर आती, नदी आती है तो ये पश्चिमी कोसी नहर का ये पार्ट होगा, जहां लाभित होगा मधुबनी। और मधुबनी हाट खुला है, नीतीश बाबू गए थे वहां पे, तो मधुबनी हाट का उद्घाटन किए हैं। और यानी कि मैथिली ठाकुर है, और मैथिली ठाकुर खादी का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है और चुनाव आयोग का आइकन बनाया गया है और उनको बिस्मिल्लाह खां युवा पुरस्कार मिला है संगीत नाटक अकादमी की तरफ से। मधुबनी चित्रकला बहुत फेमस है। और सुखेत मेडल, सुखेत मॉडल जो है यहाँ का, जिस पे डाक टिकट जारी किया गया है, जो बायोगैस के आधारित है ये। और मोदी जी ने भी इसका अपने जिक्र किया था, जो उनका आता है संडे को प्रोग्राम, उसमें। दरभंगा और दरभंगा मधुबनी मछली उत्पादन में सर्वे के हिसाब से टॉप पे हैं और वर्तमान में करंट में भी मछली उत्पादन में वो दरभंगा चौथे स्थान पर पहुंच गया है ये। तो दरभंगा और मधुबनी मखाना केंद्र है, दरभंगा मखाना रिसर्च सेंटर है और दरभंगा के ही मखाना को जीआई टैग भी मिल गया है। दरभंगा में दूसरा तारामंडल बना है। दरभंगा में क्या हुआ है, एम्स बन रहा है, फिर विवाद, अभी विवाद लगातार चल रहा है। तो दरभंगा, मधुबनी और मुजफ्फरपुर, लिसाही लीची का फेमस केंद्र मुजफ्फरपुर, वहां पे लीची अनुसंधान केंद्र क्या है, लीची रिसर्च सेंटर भी है, रिसर्च सेंटर लीची। और यहाँ की लीची बहुत फेमस है, वर्ल्ड फेमस लीची है, सबसे अधिक उत्पादन करता है इंडिया में, सबसे अधिक उत्पादन करता है लीची और मुजफ्फरपुर डिस्ट्रिक्ट। इतनी चीजें हैं। तो ये पश्चिमी कोसी नहर का ये बात हो गया। अब आइए आगे थोड़ा सा और ज्ञान बढ़ाएं हम लोग। और कहा जाता है पश्चिमी कोसी नहर के बारे में कि अठारह सौ उन्नीस सौ इकहत्तर ईस्वी में ये बनना शुरू हुआ, उन्नीस सौ इकहत्तर ईस्वी में, और कहा गया कि तेईस में कंप्लीट हो जाएगा। एक डाटा में मुझे मिला है कि मार्च दो हज़ार तेईस तक इसको कंप्लीट कर लिया जाएगा, अधूरा होगा पश्चिमी कोसी नहर। तो इकहत्तर में बनना शुरू हुआ, उन्नीस सौ इकहत्तर में, तेईस में कंप्लीट कर लिया जाएगा इसको। अब गंडक परियोजना, कौन? गंडक परियोजना। गंडक नदी तो जानते ही हैं, कहां से? वेस्ट चंपारण से, नेपाल से, नेपाल से बहती है, उद्गम के नेपाल है, और नेपाल से होते हुए कहां पहुंचती है? ये भारत में वेस्ट चंपारण होते हुए बिहार में पहुंचती है। और ये उत्तर प्रदेश के बॉर्डर होने चलते उत्तर प्रदेश में भी गंडक नदी का पार्ट है। इसलिए इस परियोजना जो संयुक्त परियोजना है वो परियोजना है बिहार और उत्तर प्रदेश की संयुक्त परियोजना है ये।
बिहार उत्तर प्रदेश संयुक्त परियोजना है। इसी पे छितौनी पुल बना है, जिससे बिहार और यूपी दोनों अलग होते हैं। इधर बिहार का वाल्मीकि नगर और उधर यूपी का कप्तानगंज जो जगह है, वहां का तहसील है, की ब्लॉक है, ठीक है, जो पड़ता है गोरखपुर या अब तक शायद कुशीनगर में चला गया है, कुशीनगर में पड़ता है, वो अलग होता है ये। उसके बाद कुशीनगर अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट बनाया गया है, अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट उत्तर प्रदेश में है। तो ये दोनों दोनों राज्यों की समझौता कब हुआ? तो उन्नीस सौ उनसठ ईस्वी में इन दोनों के बीच समझौता हुआ कि हम लोग गंडक नदी पे एक परियोजना निर्माण किया जाए ताकि इस, उस पानी को हम लोग यूज कर सकें सिंचाई के रूप में, जल विद्युत के, जल विद्युत के रूप में, जैसे भी करें करें हम लोग यूज, ताकि बाढ़ का जो, हो, जो होता है, बाढ़ आने की संभावना होती है उसे कम किया जा सके। तो वाल्मीकि नगर मैंने बताया ना, वाल्मीकि नगर पड़ता है वेस्ट चंपारण में, वेस्ट चंपारण में वाल्मीकि नगर पड़ता है, में बांध का निर्माण हुआ। और वहीं त्रिवेणी घाट आजकल फेमस हो गया त्रिवेणी घाट, समाधान यात्रा वहीं मोदी जी, कर, मोदी करें नीतीश बाबू शुरू किए मुख्यमंत्री, तो वहां गए और वाल्मीकि नगर त्रिवेणी घाट से ही शुरू किया है वो। नामक स्थल पे उन्नीस सौ उनसठ सत्तर उनहत्तर सत्तर ईस्वी में दो प्रमुख नहरों का निर्माण किया गया। ईस्वी में इस पे बांध का निर्माण हुआ वाल्मीकि नगर पे। आजकल ये ब-, वो बाघ सफारी के रूप में फेमस है, अंतर्राष्ट्रीय कन्वेंशन केंद्र बनाया गया है, बिहार का एकमात्र बाघ रिजर्व केंद्र है वर्तमान में, कैमूर में दूसरा बनने वाला है। उसके बाद वहां पे क्या है, वाल्मीकि नगर वन्यजीव अभ्यारण्य भी है, बहुत सा आइटम त्रिवेणी घाट परियोजना चल रहा है, ये सब वाल्मीकि नगर में हमारे यहाँ। इससे निकला दो नहर, किससे? गंडक परियोजना से। कौन कौन? एक तो पूर्वी, पूर्वी हर जगह पूर्वी पश्चिमी चलेगा, पूर्वी और एक पश्चिमी। पूर्वी जो है दो नहर निकला, पूर्वी और पश्चिमी नहर। तो पूर्वी नहर जिसको तिरहुत नहर बोलते हैं, एक्चुअली जो बेल्ट है वेस्ट चंपारण, ईस्ट चंपारण, शिवहर, सीतामढ़ी, ये तिरहुत का मंडल का जो कमिश्नरी पड़ता है बिहार में, नौ कमिश्नरियां हैं, नौ प्रमंडल है, उसमें तिरहुत कमिश्नरी में ये सब डिस्ट्रिक्ट आते हैं, इसलिए इसका नाम रखा है तिरहुत नहर रखा गया नाम, त्रिवेणी, तो तिरहुत नहर इसका नाम रखा गया। लंबाई कितनी है? दो सौ तिरानवे किलोमीटर इसकी लंबाई है। लंबाई पे ध्यान नहीं देना, नाम याद रखना है, याद रखिए, पूछ दे तो क्या कीजिएगा, इसलिए बताया जाता जाता दो सौ तिरानवे किलोमीटर है इसका। इससे कौन कौन डिस्ट्रिक्ट लाभान्वित होता है, सिंचाई परियोजना से कौन कौन डिस्ट्रिक्ट लाभान्वित होता है? तो भाई अब देखिए, पूर्व पश्चिमी चंपारण है, उसके बगल में पूर्वी चंपारण है, मुजफ्फरपुर, वैशाली और समस्तीपुर, ये पूर्वी नहर से लाभान्वित होते हैं हमारे यहाँ। आइए देख लीजिए मैप पे, ये देखिए यहां से गंडक एंट्री करती है यूपी बॉर्डर पे, यहाँ पे त्रिवेणी वाल्मीकि नगर पड़ता है, यहीं पे वाल्मीकि नगर बांध बनाया गया है। और इसी वाल्मीकि नगर बांध पे क्या है कि ये दो डिस्ट्रिक्ट है, पूर्वी नहर से पूर्वी चंपारण, पश्चिमी चंपारण, मुजफ्फरपुर, ये जो है लाभान्वित होते हैं। ये सब तिरहुत प्रमंडल का क्षेत्र है ये, इसे तिरहुत नहर बोला गया है पूर्वी नहर को। अब पश्चिमी त्रिवेणी नहर जिसको सारण नहर बोला गया है, क्योंकि ये सारण की तरफ कहा गोपालगंज सिवान जो बेल्ट है वो सारण नहर के रूप में होता है। इसकी लंबाई 200 किलोमीटर है, क्योंकि सारण क्या है ऑलरेडी प्रमंडल है। सारण प्रमंडल में आते हैं गोपालगंज, सिवान, छपरा, सारण जिला ही बोलते हैं, पता ही नहीं आपको, सारण जिला का हेडक्वार्टर छपरा है। तो पश्चिमी त्रिवेणी नहर में सारण नहर है, लंबाई 200 किलोमीटर है, नेपाल में 19 किलोमीटर बताया है, उत्तर प्रदेश में। इसी इस डाटा रखने के लिए नहीं है। इसमें देखिए कौन कौन डिस्ट्रिक्ट लाभान्वित होते हैं, तो गोपालगंज, सारण और सिवान, ये तीन डिस्ट्रिक्ट जो है बॉर्डर का इलाके का। थोड़ा मैप दिखाना पड़ेगा इसलिए याद जल्दी हो जाएगा। गोपालगंज, सिवान और सारण, ये पश्चिमी त्रिवेणी, पश्चिमी गंडक परियोजना से जो नहर निकला है उससे लाभान्वित होते हैं, इसलिए इसका नाम सारण पड़ा है क्योंकि सारण प्रमंडल में आते हैं। पश्चिमी चंपारण, पूर्वी चंपारण, शिवहर, वैशाली, वैशाली और मुजफ्फरपुर, ये जो पड़े हैं, इसमें सीतामढ़ी भी आता है, हम्म, तो ये पढ़ते हैं पूर्वी नहर में, इसको इसलिए बोलते हैं तिरहुत नहर बोलते हैं इसको हम लोग, पूर्वी गंडक नहर में, इसलिए तिरहुत नहर बोलते हैं इसको। नेपाल में इसी पे जब गंड त्रिवेणी नहर है और गंडक नदी पे सूरजपुर जो नेपाल में पड़ता है वहां पे जल विद्युत केंद्र बनाया गया है, जिसे भारत भी लाभान्वित होता है। और वाल्मीकि नगर में भी जल विद्युत केंद्र बनाया गया है। कहाँ? वाल्मीकि नगर में भी जल विद्युत केंद्र बनाया गया है, क्योंकि जब आप बताएं कि जब पानी का फ्लो होता है तो वहाँ जल विद्युत की योजना होती है, और इन नदियों का जो फ्लो है पानी का बहुत तेज धार है, इसलिए नहर तो निकाला ही गया, प्लस जल विद्युत परियोजना भी बनाई गई है। इसलिए बिहार में जल जल विद्युत परियोजनाएं भी हैं, कम मेगावाट के हैं जरूर। अब सोन परियोजना, सोन जो परियोजना है बिहार की प्रथम, बिहार की प्रथम परियोजना है। बिहार की प्रथम बृहद में बड़े आकार की सिंचाई परियोजना में सोन परियोजना का नाम आता है। बिहार में प्रथम है ये।
इसका निर्माण अठारह सौ चौहत्तर ईस्वी में कहा जाता है अंग्रेजों के काल में ही निर्माण जो हुआ था अठारह सौ चौहत्तर ईस्वी में। डेहरी ऑनसोन पड़ता है, डेहरी ऑनसोन, डेहरी ऑनसोन। जब औरंगाबाद रोहतास की जाएंगे तो यहीं पड़ता है डेहरी ऑनसोन के पास बारून जगह पड़ता है, बारून पड़ता है औरंगाबाद में, नामक स्थान पे बांध बनाकर इसका निर्माण किया गया था। इसकी लंबाई है, इसकी लंबाई 380.1 मीटर होगा, गलती से हो गया बच्चा का, कोई बात नहीं। 380.1 मीटर लंबा है, ऊंचाई 2.44 मीटर है, लंबाई पे ध्यान नहीं देना है। डेहरी के पास ही जो डेहरी ऑनसोन है उसी के पास ही सोन नदी से दो नहर निकाली गई है, वही पूर्वी नहर सोन नहर, पश्चिमी सोन नहर। तो पूर्वी सोन नहर की लंबाई जो है 130 किलोमीटर है, जो बारून औरंगाबाद में पड़ता है बारून, और इसी बारून में औरंगाबाद डिस्ट्रिक्ट पे जो पड़ता है बारून, यहीं पे जल विद्युत केंद्र बनाया गया है, कम मेगावाट का है जल विद्युत केंद्र। से निकलकर पटना जाती है तो औरंगाबाद भी जाएगा, गया भी जाएगा, जहानाबाद भी जाएगा, अरवल और पटना, इतना जगह जाएगा पूर्वी सोन नहर। इससे ये जिले लाभान्वित होते हैं। पूछा जाएगा, याद रखिएगा कि कौन सा जिला इससे लाभान्वित होता है। पश्चिमी नहर जो सोन नहर है, इसे रोहतास, कैमूर, बक्सर और भोजपुर इससे लाभान्वित होते हैं। आइए एक बार देख लेते हैं थोड़ा मैप पे, तो ज्यादा फोकस कर लेंगे आप। ये भी डेल देखिए, ये कैमूर, रोहतास, बक्सर और भोजपुर, ये जो बेल्ट है ये पश्चिमी सोन नहर, क्या सोन नहर कैमूर से अंदर एंट्री करती है तो पश्चिमी सोन नहर से लाभान्वित होते हैं ये पश्चिमी सोन नहर से। और जहानाबाद, औरंगाबाद, पटना, गया, इतना जो बेल्ट है ये पूर्वी सोन नहर से लाभान्वित होते हैं, पूर्वी सोन नहर से। और इसी में जो है औरंगाबाद में बारून जल विद्युत परियोजना बनाया गया है, यही बारून से औरंगाबाद में बारून जो जल विद्युत परियोजना है ये यहीं पे है। और यहीं पे डेहरी के पास से, रोहतास के बाद डेहरी पड़ता है, यही जो बॉर्डर है यहीं पे, यहाँ से यहाँ डेहरी जल विद्युत परियोजना भी है हमारे यहाँ, ठीक है। वही बता दिए कि डेहरी जल विद्युत केंद्र है, मेगावाट कम है 6.6, और बारून जल विद्युत केंद्र है, मेगावाट है 3.3 मेगावाट का है। और राज्य की ये रहा सिंचाई परियोजना है, और सिंचाई परियोजना में नहर निकली है। अब बिहार राज्य की प्रमुख नहर, नहर परियोजनाएं कौन कौन सी, अलग से नहर बनाया गया है इसका। तो उसके पहले डाटा जान लें कि बिहार के कुल सिंचित क्षेत्र में कितना योगदान है नहरों का। नहर का योगदान है 30.6% योगदान है नहरों का बिहार के कुल सिंचित क्षेत्र में। जितना सिंचाई हम लोग याद है अस्सी लमसम था, अस्सी पॉइंट वन नाइन शायद था, उसका 30.6% नहर से हम लोग सिंचाई करते हैं हम लोग।
तो सबसे अधिक कहां पे नहर है, किस डिस्ट्रिक्ट में नहर है जिससे सिंचाई होती है? तो रोहतास डिस्ट्रिक्ट ये सबसे अधिक नहर से सिंचाई करता है, और सबसे कम शिवहर डिस्ट्रिक्ट। यानी रोहतास वही पूर्वी सोन नहर वाला बेल्ट, और पूर्वी सोन नहर का बेल्ट है, इसीलिए यहाँ पे इस कृषि पर कृषि सबसे अधिक होती है। धान की खेती में यानी चावल की उत्पादन में सबसे आगे है, ये अग्रिम है ये। बीच में आलू उत्पादन अधिक हो गया था रोहतास ये। रोहतास बेल्ट हुआ करता है, सासाराम इसका हेडक्वार्टर है। मीरा कुमारी जो प्रथम लोकसभा अध्यक्ष थी महिला, उनका ये संसदीय लोकसभा लोकसभा क्षेत्र था ये, और कांग्रेस पार्टी से आती हैं। शिवहर, शिवहर जो है सबसे कम सिंचित क्षेत्र है नहर के माध्यम से। तो नहरों में सकल सिंचित क्षेत्र बोला है ये, सकल सिंचित क्षेत्र में रोहतास और सकल सिंचित में सबसे कम शिवहर में। तो नहर के माध्यम से सबसे कहाँ होता है सिंचाई, वो रोहतास डिस्ट्रिक्ट में ही होता है। नहरों के माध्यम से, नहर देख लीजिए, नहर के माध्यम से पहला है रोहतास, देख लीजिए, क्योंकि पूर्वी सोन नहर का इलाका है और शिवहर में ऐसा कोई नहर नहीं है, इसलिए सिंचाई क्षेत्र कम है इनका। बाढ़ अधिक आती है भाई इनके बेल्ट में। दूसरा है पश्चिमी चंपारण, वेस्ट चंपारण, यानी वेस्ट चंपारण में कौन सा, पूर्वी गंडक नहर की बात कर रहे हैं, पूर्वी तिरहुत नहर की बात कर रहे हैं, इसलिए वेस्ट चंपारण में सिंचाई अधिक होती है, इसलिए यहाँ भी चावल अधिक होता है, गन्ना उत्पादन होता है यहाँ पे, ठीक है। और औरंगाबाद, औरंगाबाद पड़ता है पूर्वी सोन नहर में पड़ता है औरंगाबाद, औरंगाबाद पूर्वी सोन नहर में बारुण जो केंद्र है यहाँ से, यहाँ जल विद्युत केंद्र है, इसलिए पूर्वी सोन नहर में पड़ते हैं ये, इसलिए यहाँ भी क्या होता है सिंचाई सबसे अधिक सिंचित क्षेत्र नहरों के माध्यम से। अब नहर कुछ देखिए, ये तो डाटा था कि भाई सबसे अधिक सकल सिंचित क्षेत्र कहाँ पे है, रोहतास में, सबसे कम सकल सिंचित क्षेत्र कहाँ पे है, शिवहर में। नहरों के माध्यम से सिंचाई कहाँ होता है, पहला रोहतास, दूसरा पश्चिमी चंपारण और तीसरा औरंगाबाद। और कुछ और नहर है देख लीजिए के बारे में, त्यूर और ढाका नहर, त्यूर और ढाका नहर, ये नहर जो बना है, नदी है, छोटी नदी है, लाल बक, लाल बकैया नदी है। लाल बकैया की मछली बहुत फेमस है, रोहू मछली बहुत फेमस है यहाँ की। और त्यूर नदी यानी गंडक नदी की सहायक नदी है लाल बकैया और त्यूर नदी, उसी पे नहर बना है त्यूर और ढाका नहर। और ढाका पड़ता है पूर्वी चंपारण जिले के एक अनुमंडल है ढाका, अनुमंडल है ढाका, वहां ढाका नहर या त्यूर नहर है ये, यानी तो जिला कौन सा लाभान्वित होगा, पूर्वी चंपारण। फिर कमला नहर, देखिए नहर लीजिए बचवा, कोई बात नहीं, इसको काट लीजिए इससे, कोई बात बचवा को।
नहर, कमला नहर, ये कमला नहर जो है कौन सा डिस्ट्रिक्ट नहर है कहां पे? तो ये नदी जो है कमला नदी दरभंगा जिले के उत्तर में पड़ती है, ठीक है, कमला नदी पे पड़ती है। कमला नहर कमला नदी पे है, तो कौन दरभंगा के पास है? डिस्ट्रिक्ट कौन? दरभंगा और मधुबनी, दरभंगा और मधुबनी डिस्ट्रिक्ट जो फेमस है यहाँ पे। सकरी नहर, सकरी नहर जो है, सकरी नहर सकरी नदी पे ही है। किस पे है? सकरी नदी पे है, बना हुआ सकरी नदी पे। तो कौन कौन डिस्ट्रिक्ट होता है इससे लाभान्वित? गया, नवादा और नालंदा डिस्ट्रिक्ट। गया के इसलिए फेमस वर्तमान में हुआ है क्योंकि यहाँ टेक्सटाइल पार्क बनाया जा रहा है, टेक्सटाइल पार्क बनाया जा रहा है, टेक्सटाइल पार्क महाराष्ट्र में बनता है ना टेक्सटाइल पार्क, उस टाइप टेक्सटाइल पार्क बनाया जा रहा है। बदुआ जलाशय है, बदुआ जलाशय, इससे भी सिंचाई परियोजना के माध्यम से पानी क्षेत्रों में निकलता है। वो भागलपुर और मुंगेर, भागलपुर मुंगेर, ठीक है। थोड़ा पानी पी ले, प्यास लग गया भाई। और मुंगेर में एक तारापुर कांड हुआ था, यानी 15 फरवरी को 1932 में एक गोली कांड हुआ था, इसमें बहुसंख्यक संख्या में लोग शहीद हो गए थे। इसलिए बिहार सरकार ने 15 फरवरी को शहीद दिवस रूप में मनाने की घोषणा की है। ये फैक्ट याद रखिएगा। ये तारापुर कांड हुआ था मुंगेर में, तारापुर पड़ता है मुंगेर में। मूसाखंड सिंचाई योजना, मूसाखंड सिंचाई योजना जो है कैमूर में है। कहा? कैमूर में है मूसाखंड सिंचाई योजना। ये याद रखिएगा, बदुआ, भागलपुर, मुंगेर, चंद, चंदन जलाशय भागलपुर, मूसाखंड सिंचाई योजना कैमूर। अन्य नहर कौन कौन से है देखिए अब। दुर्गावती जलाशय परियोजना, ये दुर्गावती नदी पे है और इससे लाभान्वित कौन कौन होते हैं? कैमूर और रोहतास। वहीं दक्षिणी बिहार के कैमूर और ये रोहतास वाला बेल्ट जो है कैमूर और रोहतास, ये जो है ये दुर्गावती परियोजना पे है। या पूछा प्रश्न दुर्गावती परियोजना कि दुर्गावती है कहाँ भाई, तो कैमूर और रोहतास जो बेल्ट है यहाँ पे दुर्गावती परियोजना है। बरनार नदी पे बरनार परियोजना है और जमुई डिस्ट्रिक्ट से लाभान्वित होता है। बरनार नदी वहीं बहुत ही छोटी नदी है, उसे बरनार परियोजना बना दिया गया है ताकि सिंचाई परियोजना के में फेमस रहे और लोगों को लाभान्वित भी करता रहे। और जमुई में फिलहाल वर्तमान में इसलिए फेमस हुआ है कि यहाँ पड़ता है गिदेश्वर पर्वत, गिदेश्वर पर्वत, और उस पे शैल चित्र, शैल चित्र का अवशेष मिला है। यानी पर कौन सा काल का? प्राग ऐतिहासिक काल के शैल चित्र के अवशेष मिले हैं। याद रखिएगा, शैल चित्र के अवशेष मिले हैं प्रागैतिहासिक काल के।
और जमुई तो सोना के लिए फेमस हो ही गया है। बागमती परियोजना बागमती नदी पे है, बागमती सीता पड़ता है सीतामढ़ी, इसे जिला कौन पड़ता है? सीतामढ़ी डिस्ट्रिक्ट। और इसे और डिस्ट्रिक्ट कौन है? सीतामढ़ी, बगल में पड़ता है पूर्वी चंपारण, मुजफ्फरपुर और शिवहर। ये चार डिस्ट्रिक्ट है, सीतामढ़ी, पूर्वी चंपारण, मुजफ्फरपुर और शिवहर। और बागमती परियोजना अलग से परियोजना में अलग से बिहार सरकार ने एक मंत्र वो बना दिया है, विभाग बना दिया है, बागमती विभाग। वो डैम बनाती है, सिंचाई परियोजना का विकास करती है, करती है, वही काम है उसका, जल संसाधन मंत्रालय के अंतर्गत ही है वो। और सीतामढ़ी का हेडक्वार्टर ऐसे है, आ, क्या बोलते हैं उसको, सीता मेन में नहीं है, दिमाग से उतर गया मेरा भी था सीतामढ़ी का, वहां गए थे एक बार शिवहर, तो लोगों ने बताया था मुझे। अच्छा आ जाए बता देंगे दो मिनट में हम। सीतामढ़ी का हेडक्वार्टर है सीतामढ़ी, वहां पे डिस्ट्रिक्ट में नहीं है, ठीक है, अगल वही है। एक मित्र वहीं पोस्टेड थे, वहां गए थे हम एक बार, ठीक है। अरे रिपीट हो गया, बागमती परियोजना जिला सीतामढ़ी, सीतामढ़ी पूर्वी चंपारण। प्रमुख जल विद्युत परियोजना, अब इसी पे नदी जो है परियोजनाएं बनी है उसी पे छोटे छोटे कम मेगावाट के जल विद्युत परियोजनाओं की घोषणा कर दी गई है। ये टॉपिक आगे मैं कराऊंगा अलग से भी, पूरा जो परियोजना है, मगर जो छोटा छोटा बनाया गया है नहरों के माध्यम से, परियोजनाओं के माध्यम से जल विद्युत केंद्र बनाया गया छोटा छोटा, उसी के बारे में चर्चा एक साथ कर ही देते हैं, जब हम आए हैं यहाँ पे तो कर ही देते हैं हम लोग। तो डेहरी जो है ये पड़ता है रोहतास डिस्ट्रिक्ट में, और डेहरी से ही सोन नहर दो भाग बढ़ती है, पूर्वी पश्चिमी सोन नहर, पूर्वी सोन नहर और पश्चिमी सोन नहर, पूर्वी सोन नहर, पश्चिमी सोन नहर। तो डेहरी जो परियोजना जल विद्युत परियोजना छोटा छः सात छः मेगावाट का है, तो ये पड़ता कहाँ है जल विद्युत केंद्र आपको रोहतास में। वरुण बताए थे औरंगाबाद में, ये पश्चिमी सोन नहर के से वरुण से ही जो सोन नहर है वरुण से लेके पटना तक आती है। वाल्मीकि नगर गंडक नहर वाला परियोजना, गंडक परियोजना वाला, या पश्चिमी चंपारण में यहाँ भी जल विद्युत केंद्र बनाया गया, छोटा सा केंद्र। कटैया सुपौल में बनाया गया है, ये कोसी वाला बेल्ट है, कोसी नहर पे है। अगनूर अरवल में, अरवल पड़ता है, ये अरवल में सोन नहर का बेल्ट होगा, पूर्वी सोन नहर का। नसारी, नसारी भी रोहतास डिस्ट्रिक्ट में, अगनूर अरवल में, नसारी रोहतास डिस्ट्रिक्ट में, ठीक है। ये पश्चिमी सोन नहर। त्रिवेणी नहर पे पश्चिमी चंपारण, त्रिवेणी नहर, और त्रिवेणी नहर के साथ ही ये क्या हुआ, और त्रिवेणी नहर उसे 1907 में बना था, त्रिवेणी नहर नाम से सात में आया था त्रिवेणी नहर, पश्चिमी चंपारण में, और ये भी जलविद्युत केंद्र है। श्रीखंड रोहतास में, श्रीखंड रोहतास में।
बेलसार अरवल में है जल विद्युत केंद्र, ये जगह का नाम है, बस याद रखना है। सेवारी ये भी रोहतास में, और जौनानगर रोहतास में, ये सब रोहतास में है। तो ऊपर से देखिए डेहरी रोहतास में है, बरून औरंगाबाद में, पूछा गया प्रश्न है। वाल्मीकि नगर बहुत फेमस जगह है, आप जानते हैं चंपारण में। कटैया सुपौल में, अगनूर जो है अरवल में है, नासारी रोहतास में है, त्रिवेणी नहर जो साथ में बना था वहां पे जल विद्युत केंद्र भी है पश्चिमी चंपारण में, श्रीखंड जो है रोहतास में है, बेलसार अरवल में है, और सेवारी रोहतास में है, और जौनानगर जो है रोहतास में है। दम स्क्रीनशॉट ले लीजिए, याद कर लीजिए, रट लीजिए आप लोग, ठीक है। और देखिए जहानाबाद जो पड़ता है, जहानाबाद, जहानाबाद में बनावर, बनावर, हाँ बनावर जो है पहाड़ है, इस पर रोपवे बन रहा है, रोपवे का निर्माण हो रहा है। और बांका में मंदार पर्वत पर रोपवे का निर्माण हो रहा है। अभी जस्ट पहले हम कोची पढ़ाए हैं आप लोग को, कोसी परियोजना, कोसी। तो कोसी की खासियत यह है, कोसी, कोसी और मेची दोनों को लिंक किया जा रहा है, नद, लिंक किया जा रहा है, नदी जोड़ो परियोजना के माध्यम से कोसी और मेची को लिंक किया जा रहा है। ये महानंदा का, ये महानंदा का सहायक नदी है मेची, और कोसी को लिंक किया जा रहा है। लिंक तभी होता है जब कोई एक नदी सूखने लगती है, ठीक है। नदी जोड़ो परियोजना जो चल रहा है पूरे भारतवर्ष की परियोजना है, जिसमें और भी परियोजना को शामिल किया गया था, अभी नकार दिया गया है, जैसे बूढ़ी गंडक और नून था, एक गंडक बागमती, फिर गंडक एक है गंड, बूढ़ी गंडक गंगा लिंक, तो इस पे अभी काम नहीं चल रहा है। और नदी जोड़ परियोजना भारत सरकार की परियोजना है, ये सबसे पहले ब्रिटिश काल में एक कॉटन, ब्रिटिश इंजीनियर कॉटन था, उसके दिमाग का उपज था कि नदी जोड़ परियोजना के माध्यम से क्यों ना दो नदियों को जोड़ दिया जाए, ताकि क्या हो जाएगा कि जो जिस नदी में पानी कम होगा उसके माध्यम से बड़ी नदी उसमें पानी छोड़ेगी और सभी जो क्षेत्र होंगे लाभान्वित होंगे। मगर इसमें फाइनली जब काम हुआ, बहुत से आयोग आए, जब वाजपेयी गवर्नमेंट आया था, एनडीए गवर्नमेंट 1999 में इस पे दिमाग लाना शुरू किया, काम करना शुरू किया। मगर 2004 में गवर्नमेंट चली गई, चार में जाएगी, पाँच साल चार में जाएगी, फिर ये रोक लग गया, फिर हाई कोर्ट इस पर रोक लगा दिया, इस पर हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट ने।
फिर इस पे काम शुरू किए, मोदी गवर्नमेंट आया तो चौदह में इस पे काम शुरू हुआ, एक कमेटी बनी और सोलह से फाइनल इस पे काम होना शुरू हो गया। नदी जोड़ो परियोजना की बात मैं बता रहा हूं। और इसके बाद इस पे जब सोलह से काम शुरू हुआ तो पहला जो लिंक हुआ नदी परियोजना वो और किए, मतलब मिटा देते नहीं, मिटाना से नहीं, देख कितना गंदा हो गया, कहिए सर बड़ा गंदा रहते हैं, मतलब कि बड़ा गंदा लिखते हैं, क्या करें बउआ, राइटिंग खराब है मर। केन बेतवा लिंक परियोजना, केन बेतवा लिंक परियोजना पहली परियोजना है नदी जोड़ो योजना की, जो पिछले वर्ष शायद मोदी जी गए उद्घाटन किए केन बेतवा लिंक परियोजना के। और दूसरा परियोजना हो जाएगा कोसी मेची लिंक परियोजना। पूछ दे तो क्या कीजिएगा, इतनी परियोजना के बारे में बात बताया। अब ये नलकूप, नहर से तो हम लोग कर लिए सिंचाई परियोजना से, अब नलकूप के माध्यम से भी सिंचाई कर लेते हैं, क्या हर जगह नहर तो संभव है नहीं, तो नलकूप देखिए तो कुल सिंचित क्षेत्र का तिरसठ पॉइंट नाइन परसेंट हम लोग नलकूप से करते हैं, जितना सिंचित क्षेत्र है हमारे पास, एक सौ सत्रह था ना लमसम डाटा में, तो उसका तिरसठ परसेंट हम लोग क्या करते हैं, नलकूप से करते हैं। और सर्वाधिक सिंचाई करते हैं नलकूप से, वो डिस्ट्रिक्ट याद रखिएगा, पूछा जाता है वो सर्वाधिक सिंचाई है घटते क्रम में समस्तीपुर पहला, ये सब सबसे अधिक ग्रामीण जनसंख्या बसती है यहाँ समस्तीपुर में, ग्रामीण जनसंख्या। और समस्तीपुर में पूसा जगह है जहां राजेंद्र प्रसाद कृषि विश्वविद्यालय भी है, आईसीआर के नाम से फेमस है वो, उसी की एक शाखा दिल्ली में भी है। समस्तीपुर, सीतामढ़ी, कटिहार और पूर्वी चंपारण, यानी पहला डिस्ट्रिक्ट कौन हुआ? समस्तीपुर, दूसरा सबसे अधिक सीतामढ़ी, तीसरा कटिहार और चौथा पूर्वी चंपारण हुआ। तालाब से देखिए, ये हुआ नलकूप के माध्यम से, तालाब से कुल सिंचित क्षेत्र, तालाब देखते हैं गांव में ना, बीच में एक जगह होता है, तालाब होता है, तालाब किनारे लोग जाते हैं, वो कपड़े भी धुलते हैं, कभी कभी तालाब गंदे हो जाती है। और इसी तालाब के विकास के लिए भारत सरकार ने अमृत योजना शुरू किया। अमृत नाम है ना, अमृत योजना शुरू किया है, अमृत सरोवर योजना, अमृत सरोवर योजना जो शुरू हुआ तो सबसे पहले रामपुर डिस्ट्रिक्ट पड़ता है उत्तर प्रदेश का, वहां से शुरुआत हुआ था। यानी तालाब का विकास कर देना है, उसको डेवलप ऐसा कर देना है कि पार्क बना देना है, साफ कर देना है, ठीक है। नहा जहां तालाब हो तालाब बनाइए, वहां पार्किंग कीजिए, बढ़िया व्यवस्था ये है। हर जिले में पचहत्तर शायद है रखा, रखा गया, लक्ष्य रखा गया है। आजादी के अमृत महोत्सव पर रखा गया है, आजादी का अमृत महोत्सव मनाना, पचहत्तरवां दिवस मनाना, पचहत्तरवां वर्ष मनाना है, इसी में शुरू में अमृत सरोवर परियोजना बना है। रामपुर डिस्ट्रिक्ट शुरू किया गया है यूपी से।
तो कुल सिंचित क्षेत्र का कितना परसेंट, 1.90% जो है मात्र तालाब से हम लोग करते हैं सिंचाई। लगभग एक सौ पंद्रह, एक सौ पंद्रह हजार हेक्टेयर भूमि का सिंचाई होता है, कोई मतलब नहीं बात है। बात है कौन डिस्ट्रिक्ट में सबसे अधिक होता है, सबसे अधिक दरभंगा डिस्ट्रिक्ट में होता है, दूसरा शेखपुरा डिस्ट्रिक्ट है, पहला दरभंगा, दूसरा शेखपुरा, तीसरा सीतामढ़ी। सीतामढ़ी कहीं जाएगा भाई, ऊपर भी भाग रहा है। जमुई, चौथा जमुई और पांचवा सीवान डिस्ट्रिक्ट। तो पहला तालाब से दरभंगा डिस्ट्रिक्ट, नलकू, हाँ तालाब से दरभंगा, दूसरा शेखपुरा, तीसरा सीतामढ़ी, चौथा जमुई, पांचवा सीवान डिस्ट्रिक्ट हो गया। पाइन, पाइन जानते हैं क्या होता है पाइन? आहार पाइन। अरे गौवा में जो पनिया पड़ता है, इसे पनिया बना होता है, खेतवा के बीच में पनिया ऐसे जाता है और खेतवा में जाता है, वही पाइन की बात मैं कर रहा हूं। कृत्रिम कच्ची नहर जैसी सिंचाई प्रणाली अत्यंत प्राचीन मौर्यकालीन है। इससे कहाँ होता है खेत में सिंचाई? तो गया डिस्ट्रिक्ट, जहां टेक्सटाइल पार्क बन रहा है और भी पार्क बन रहा है, बताए थे हम। नवादा, और नवादा में है एक रजौली वन्य जीव अभयारण्य भी है, पता है आपको, ठीक है। बांका और भागलपुर, इतने जगह है। कहाँ कहाँ? गया, नवादा, जमुई, बांका और भागलपुर में पाइन के माध्यम से, यानी दक्षिण बिहार के लमसम जो जिले हैं वहां पाइन के माध्यम से सिंचाई होती है। आहार भी होता है, कहा आहार बोलते हैं, आहार बोलते हैं, भोजन करना करना ये आहार होता है। पाइन का मुहाना बोलते हैं इसको। करहास खेतों से सबसे छोटी पाइन की शाखा, ये टर्मिनोलॉजी है। मैं बता दूं कि आहार किसे कहा गया, तो पाइन की जो मुहाना होता है उसको बोलते हैं। करहास है खेतों से सबसे छोटी पाइन की शाखा होती है। अब इसके पहले एक बात जान लें हम लोग कि बिहार सरकार द्वारा जल जीवन हरियाली मिशन चल रहा है, जल जीवन हरियाली मिशन चल रहा है। इसके माध्यम से 108 परियोजनाओं को, 108 परियोजनाओं को पे काम चल रहा है। ये इनका टारगेट है कि सिंचाई उद्यन उदह योजना के माध्यम से क्षेत्रों में सिंचाई परियोजनाओं को मैक्सिमम स्तर पर विकास कर दें, ताकि कृषि में कोई दिक्कत नहीं आए लोगों को। इसलिए जल जीवन हरियाली मिशन के तहत 108 परियोजनाओं पे काम चल रहा है। और फिलहाल जो परियोजना चल रही है और टारगेट भी रखा गया है कि भाई अभी टारगेट तो मार्च तक था ही, 23 तक था ही टारगेट था, शायद टारगेट बढ़ा दिया भी गया है। और इसके माध्यम से सीता, जैसे दिखेगा सीतामढ़ी डिस्ट्रिक्ट, इधर कैमूर, अररिया, पूर्णिया, ऐसे डिस्ट्रिक्ट जहां पे पानी की समस्याएं हैं, कैमूर जैसे पठारी भाग है, ठीक है, सीतामढ़ी है तो पानी, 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 बागमती परियोजना है, पर दिक्कतें बहुत हैं वहां पे, तो वहां बात की जा रही है। अररिया डिस्ट्रिक्ट नेपाल सटा हुआ है, ये पठारी भाग है लमसम, ठीक है, पूर्णिया, ऐसे बेल्ट में, ताकि यहाँ पे सिंचाई परियोजनाएं के माध्यम से अधिक से अधिक खेती को सिंचित किया जा सके, इसलिए स्कीम ये चल रही है। फिर लखीसराय है, ठीक है, इसका नाम है उद्यह सिंचाई योजना, और इसी के माध्यम से पहला जो है गंगा जल आपूर्ति योजना जो चला 27 नवंबर को नालंदा डिस्ट्रिक्ट से, उसका एक उदाहरण देख सकते हैं आप। चलिए प्रश्न पे आते हैं कि बिहार के किस जिले में सबसे अधिक नहर सिंचित है, बताइए कहाँ है? रोहतास डिस्ट्रिक्ट में। कौन सा नहर? पश्चिमी सोन नहर का बेल्ट है ये सब। और सबसे अधिक सकल सिंचित क्षेत्र भी है ये, सकल सिंचित क्षेत्र भी है ये। दक्षिण बिहार में प्रचलित परंपरागत जल संरक्षण सिंचाई पद्धति क्या कहलाती है? वह दक्षिण बिहार वाला आहार और पाइन, पाइन की मुहाने को आहार बोलते हैं और पाइन जो है पनिया जो जाता है, ये परंपरागत की बात करता है, मौर्य काल का है ये। त्रिवेणी नहर किस नदी पर निर्मित है? त्रिवेणी नहर याद है ना, सात वाली, उन्नीस सौ सात में। और ये गंडक नदी, देखिए बचवा गलती कर दिया, गंडक नदी है ये, गंडक नदी। इसी पे पूर्वी गंडक नहर और पश्चिमी गंडक नहर, तिरहुत नहर बोलते हैं पूर्वी, और पश्चिमी गंडक नहर को सारण नहर बोलते हैं। वाल्मीकि नगर पे बनाया गया बैराज है। अरे इधर पर हो गया खत्म। देखिए ये प्रश्न आए थे जो मिला था मैं डाल दिया हूं, और भी प्रश्न आए होंगे, ठीक है। अब देखिए कैसे आपको एक एक चीज याद हो गया होगा, दिमाग में छप गया होगा। इसी तरह याद करना है आपको। ठंडा तो आता जाता रहेगा, मगर एग्जाम बार बार नहीं आएगा। और सही बात पता नहीं उनहत्तरवीं कब है, फिर एक साल लेट हो जाएंगे आप, सदिया ब्याह कैसे होगा। इसलिए आप लोग तैयारी को धार लाइए, और तैयारी को धार लाने के लिए मेरी संस्था द्वारा टेस्ट सीरीज प्रोग्राम कराया जा रहा है, उससे भी जुड़िए आप लोग, ठीक है, ताकि एक तैयारी को धार मिल जाए आप लोगों को। आज ज़्यादा नहीं कहेंगे बातें क्योंकि लेट हो चुकी है। आप लोग भी कहेंगे सर डेली आते हैं, वही बात Facebook जुड़ जाइए, इससे जुड़ जाइए, ये सब बातें नहीं, बस पढ़ना है और पढ़ना है। बाकी जो वीडियो है प्लेलिस्ट में डला हुआ है, भूगोल श्रृंखला का भूगोल प्लेलिस्ट में और इतिहास का इतिहास प्लेलिस्ट में। अगला क्लास हो सके तो इतिहास का होगा, ठीक है। जय हिंद, जय Bharat, good night, bye bye.